फिल्म इंडस्ट्री में सूपर स्टार्स की कहानियों की बाते तो हर कोई बताता है लेकिन इस इंडस्ट्री की एक ऐसी कैटिगरी है जो इंडस्ट्री को अपनी जिंदगी रेती है मेहनत करती है बावजुद उसके उनका जिक्र होता ही नहीं है फिल्मों में भी उन्हें ए 2017 तक वो इस इंडस्ट्री का हिस्सा रहे आमर कान से लेकर अक्षे कुमार जैसे सूपरस्टार्स के साथ भी उन्होंने काम किया लेकिन पूरी जिन्दगी इस इंडस्ट्री को देने के बावजूद उनका अंत बहुत दुखत हुआ और आर्थिक तंगी से जूजे हालत ऐसी हुई कि एंड में दवाईयां खरीदने के भी पैसे नहीं रहे आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जिस आक्टर की मैं बात कर रही हूँ वो कैमरा के सामने चाहे सीन छोटा हो परफॉर्म दमदार करते थे क्योंकि वो एनसडी से ग्रैजुएट थे लेकिन ये इंडस्ट्र अब अलग तरह से चलती है यहाँ पर लोग एक्टिंग को सलाम नहीं करते लोग स्टार्डम को सलाम करते हैं यही कारण है कि जो लोग किरदार में जान फूब देते हैं उनकी चर्चा कम होती है और जो लोग अच्छा डांस कर लेते हैं अच्छी फाइटिंग कर लेते हैं और expression ठीक ठाक भी दे तो चलता है बस six pack app बना कर कुछ action scenes और कुछ dance moves कर ले वो stars कहलाते हैं इस industry के उल्टे system के कारण ही सीता राम पांचाल जैसे लोगों की ऐसी इस्तिती होती है सीता राम पांचाल ने NSD से पढ़ाई करने के बाद film industry में काम करना शुरू किया सबसे पहली फिल्म Bandit Queen थी इस फिल्म में उनका रोल छोटा था लेकिन उस छोटे रोल में उन्होंने जान फूग दी थी पहली फिल्म से जो आदत लगी वो आदत एंड तक चली सीता राम ने आगे चलकर अपने करियर में लेजंड ऑफ भगत सिंग, पीपली लाइफ, स्लम डॉक मिलिनेर, जॉली एललबी टू और पान सिंग तोमर जैसी शांदार फिल्मे की जोके अवार्ड विनिंग फिल्मे हैं और इन फिल्मों में चाहे उनके रोल्स छोटे थे लेकिन हाँ वो अपनी प्रेजन्स मनवाते सीता राम इंडस्ट्री में ठीठा काम कर ही रहे थे, फिल्मों में जो कुछ उनने रोल्स मिल रहे थे उसे वो बहतर करने की कोशिश करते, लेकिन 2014 में सीता राम को अपनी जिल्दगी से जुड़ी एक ऐसी बात पता चली, जिसके बाद वो तूटते चले गए और उनकी ज सीता राम इंसर है, वो काम करते रहे, लेकिन जब वीक्नेस आने लगी तो बिस्तर से उठना भी मुश्किल हो गया था, कुछ साल तो परिवार ने जो कुछ कमाया था, बची कुछी सेविंग थी, उससे सीता राम पानचाल का इलाज करवाया, कुछ होमियोपैथी और पानचाल के हर्याना के एक दोस्त ने हॉस्पिटल से उनकी एक फोटो शेयर की, जिसमें उन्हें पैचानना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो बहुत वीक हो गए थे, और उनकी इस फोटो को शेयर करके उन्होंने लिखा कि ये मेरे दोस्त है, सीता राम पानचाल फिल्मो है, आपका कलाकार भाई सीता राम पानचाल, इस पोस्त के बागी एक खबर मीडिया में आई, फिल्म असोसियेशन सिंटा अक्टिव हुआ, और उन्होंने भी अपने सोशल मीडिया हैंडल से इस खबर को शेयर करते हुए, लोगों से मदद मांगी, सीता राम पानचाल के डीटेल्स भी शेयर किये गए और उनके लिए क्राउड फंडिंग जोटानी शुरू की, इधर हरियाना गवर्मेंट ने भी सीता राम पानचाल के इलाज के लिए 5 लाक रुपय का डोनेशन दिया, साथ ही लोगों से 1 लाक रुपया इखटा हो पाया, जिससे उनका इलाज करवाया गया लेकिन उनकी हालत इतनी खराब कि ये इलाज भी उन्हें बचा नहीं पाया, 10 अगस 2017 को उन्होंने आखरी सास ली और उनकी डेट से जस्ट एक दिन पहले उन्होंने अपने परिवार के साथ एनिवर्सरी सेलिबरेट की थी और उसकी पिचर उनके बेटे ने स इनसर जैसी बिमारी में हस्ता नजर आया, परिवार की खुशी के लिए अपनी अनिवर्सरी सेलिबरेट की ये है कहानी इंडस्ट्री के उस कलाकार की, जिसने इंडस्ट्री में एक लंबा दोर देखा कहीं सारी फिल्मों में चोटे छोटे पिए लेकिन इन चोटे रोल्स और events मिल ही जाते हैं लेकिन side actors और supporting roles का क्या जब इन्हें फिल्मों में लिया जाता है तब इन्हें कहा जाता है कि आप हमारी film का pillar है हमारी film की नीव है तो इस नीव के बारे में कोई बात क्यों नहीं करता है जरूरी है कि media इन actors को भी cover करें